Hello everyone, welcome back to my channel Puja ki zindagi. तो कैसे हो आप सब? आज मैं फिर से आप लोगों के लिए लेके आई हूँ घरेलू टिप्स। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें ज़रूर सुने। नंबर वन, अगर आपके हाथ पर सर्दियों में फटते हैं तो रोज़ाना हल्के गुनगुने पान सरसों के तेल से हाथ पैरों पर मालिश करें और रोज़ाना नाभि पर तेल लगाएँ। इससे आपके होठ कभी भी फटेंगे नहीं और चेहरे पर हमेशा ग्लो रहेगा। नंबर टू, हल्दी औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसके सेवन करने से आप कई बीमारियों से बचे रहते हैं। यह डायबिटीज़ में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। नंबर थ्री, डायबिटीज़ के लिए मेथी किसी जड़ी बूटी से कम नहीं है। फाइबर से भरपूर मेथी रक्त शर्करा के स्तर में सुधार करती है। नंबर फोर, बच्चों को कभी भी खाली पेट स्कूल नहीं भेजना चाहिए। ऐसा करने से बच्चों का शारीरिक कमजोरी और मानसिक विकास नहीं हो पाता है और बच्चों को हमेशा कुछ कुछ खिलाकर ही कुछ स्कूल भेजे। नंबर फाइव, जंक फ़ूड खाने से और ऑयली खाना खाने से आज हम कम उम्र में ही मोटापे का शिकार हो रहे हैं। नंबर सिक्स, ठंड के दिनों में अगर बच्चों के पेट में दर्द होता है तो बच्चों को पानी में अजवाइन उबाल कर पिलाएँ, पेट दर्द में आराम मिलेगा। नंबर सेवन, जिन लोगों का सुबह पेट साफ नहीं होता है उनको रात में सोने से पहले दूध में सौंठ मिलाकर पीनी चाहिए। नंबर एट, अगर आपके बाल सर्दियों में बहुत ज़्यादा झड़ते हैं तो आपको रोज़ाना सौंफ खानी चाहिए। नंबर नाइन, अगर आपको सर्दी लग गई है तो आप रात में सोने से पहले विक्स को छाती पर और माथे पर लगा लें, इससे सुबह आपको फ़ायदा मिलेगा। नंबर टेन, अगर आपकी आईब्रो के बाल कम है तो रोज़ाना बादाम का तेल लगाएँ, इससे आपकी आईब्रो की ग्रोथ अच्छी होगी। नंबर एलेवन, हफ्ते में दो दिन गर्म पानी में एलोवेरा डालकर स्टीम लेने से चेहरा ग्लोइंग बनता है। नंबर ट्वेल्व, अच्छी गाजर को चबाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ दूर हो जाती है। नंबर थर्टीन, सरसों का तेल बालों में लगाने से बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं। सरसों का तेल बालों को सफ़ेद होने से रोकता है। नंबर फोर्टीन, जिन लोगों को अचानक बुखार आ जाए उनको मेथी का पानी पीना चाहिए। नंबर फिफ्टीन, बालों पर अदरक का रस लगाए, इससे बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे और झड़ेंगे भी नहीं। नंबर सिक्सटीन, जितना हो सके पैदल चले, इससे आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। नंबर सेवनटीन, सर्दियों के दिनों में कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, बर्फ़ से बनी चीज़ और बहुत ठंडा पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। यह सेहत के लिए हानिकारक होता है।
नंबर एटीन, काम करते वक्त अचानक से चक्कर आने लग जाए तो कच्ची हल्दी पीसकर सर पर लेप लगाने से चक्कर आना बंद हो जाएगा। नंबर नाइनटीन, एक कपड़े में पाँच सूखी लाल मिर्च बांधकर अपने बिस्तर के नीचे रखने से आपकी सेहत कभी ख़राब नहीं होगी। नंबर ट्वेंटी, खाली पेट सौंफ का पानी पीने से वज़न कम होता है। नंबर ट्वेंटी वन, पराठे के साथ आम का अचार खाने से भूख बढ़ती है। नंबर ट्वेंटी टू, गर्मियों के अंदर नीम के पत्तियों को उबालकर उसका पानी पीने से कभी भी कोई बीमारी नहीं होती है। नंबर ट्वेंटी थ्री, आम के पत्तों को मुँह में चबा ले और फिर चटनी की तरह चबा ले, फिर उससे चटनी को दांतों पर रगड़े, दांत मोतियों की तरह चमक जाएँगे। नंबर ट्वेंटी फोर, कच्चे प्याज को रोज़ाना खाने से पेट में कीड़े नहीं पड़ते हैं। नंबर ट्वेंटी फाइव, फल खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे तेजाब बनता है। नंबर ट्वेंटी सिक्स, वज़न जब कम होने लग जाए तो केला खाना शुरू कर दे, इससे वज़न वापस बढ़ जाएगा। नंबर ट्वेंटी सेवन, इलायची दांत के नीचे रखकर चबाने से हिलते हुए दांत भी मजबूत बन जाएँगे। नंबर ट्वेंटी एट, ताज़ा पानी पीने लेकर उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला ले और फिर पी जाए, इससे बलगमी दमा दूर रहेगा। नंबर ट्वेंटी नाइन, चाय में सौंफ डालकर पीने से कब्ज खत्म हो जाता है। नंबर थर्टी, केला और अखरोट का जूस बनाकर पीने से बुढ़ापे में चेहरा जमा दिखता है। नंबर थर्टी वन, अगर आपको कमजोरी महसूस हो रही है तो दूध में मुनक्का उबालकर पिए, कमजोरी नहीं रहेगी। नंबर थर्टी टू, अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो दूध में एक चम्मच देसी घी डालकर पिए, आराम मिलेगा। नंबर थर्टी थ्री, गेहूँ के डालिए में बादाम, अखरोट, देसी घी और देसी खांड डालकर खाए तो दिमाग की कमजोरी दूर हो जाती है। नंबर थर्टी फोर, शहद, किशमिश और मुनक्का को मिलाकर लेने से खांसी ठीक हो जाती है। Number thirty four, number thirty five, रोज़ अंगूर खाने से रात में अच्छा दिखाई देता है। नंबर थर्टी सिक्स, हल्दी को गर्म दूध के साथ पीने से यह कफ को हटाती है और जुकाम भी ठीक करती है। नंबर थर्टी सेवन, एक चम्मच जीरा रात को पानी में भिगो दे, सुबह उठकर जीरा वाला पानी ले, इससे लीवर मजबूत होता है और कब्ज भी ठीक होती है। नंबर थर्टी एट, मूली के साथ दूध, खीरा, संतरा, करेला और चाय का सेवन नहीं करना चाहिए, यह जहर के समान है।
नंबर थर्टी नाइन, दही के साथ मछली खाने से शरीर में कई बीमारियाँ हो सकती हैं। नंबर फोर्टी, अगर आप अपने शरीर में कमजोरी महसूस कर रहे हैं तो दूध में भुने हुए चने डालकर खाने से शरीर में कमजोरी खत्म हो जाती है। नंबर फोर्टी वन, अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है और आप काम करते हुए थक जाते हैं तो आपको इमली का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इससे विटामिन बी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। साथ ही यह घुटनों का दर्द कम करने में भी मदद करता है। नंबर फोर्टी टू, नींबू को ज़्यादा दिन तक स्टोर करने के लिए इन्हें पानी से भरे कांच के जार में रखना चाहिए, इससे नींबू खराब नहीं होते हैं। नंबर फोर्टी थ्री, दही भात को मिश्री के साथ खाने से दस्त में आराम मिलता है। नंबर फोर्टी फोर, रोज़ाना नाश्ते में एक कटोरी दही खा लिया करो, इससे खाना अच्छे से हजम हो जाता है। नंबर फोर्टी फाइव, चावल खाकर तुरंत पानी पीने से काली खांसी हो सकती है, इसलिए चावल खाने के बाद तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए। नंबर फोर्टी सिक्स, हरे धनिया की चटनी खाने से भूख बढ़ती है, इसलिए रोज़ खाने के साथ ही हरे धनिए की चटनी खाना चाहिए। नंबर फोर्टी सेवन, सुबह उठते ही अमरूद के चार से पाँच पत्तियों चबाकर खाए, इससे पाचन तंत्र मजबूत होता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की यूज़फुल वीडियो। आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करिएगा और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए यूज़फुल वीडियो लाती रहूँगी। तो फिर मिलते हैं किसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, बाय बाय।